Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में शेयर कर रही हूँ nursing care plan on anaemia. तो इसमें हम डिस्कस करेंगे कि आप एक नर्सिंग केयर प्लान जो है वो Anemia पर कैसे बनाएंगे, कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जो आप इसमें डिस्कस करेंगे, कैसे नर्सिंग डायग्नोस बनाएंगे और कैसे एक पेशेंट बायोडाटा आप कंप्लीट करेंगे। तो सभी चीज़ें डिस्कस करेंगे जो एक नर्सिंग केयर प्लान में होनी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो फर्स्ट पेज में बनाया जाएगा आइडेंटिफिकेशन डाटा। आइडेंटिफिकेशन डाटा में एक तरफ होगा पेशेंट डाटा और सेकंड दूसरी तरफ होगा स्टूडेंट बायोडाटा। तो पेशेंट का डाटा, जिस पेशेंट का हमने डायग्नोस किया है, ठीक है, Anemia है जिस पेशेंट को, उसका हम पूरा बायोडाटा लिखेंगे, नेम लिखेंगे, age, sex, bed number, date of admission, religion number, marital status, address, diagnose और डाटा कलेक्शन डेट। ठीक है, तो यहाँ पर पूरी डिटेल लिख देंगे और स्टूडेंट बायोडाटा में नेम लिखेंगे, कोर्स लिखेंगे और रोल नंबर लिखेंगे। तो ये होगा एक पूरा आइडेंटिफिकेशन डाटा। इसके बाद आ जाएगा इसमें चीफ कंप्लेन। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर ऊपर क्या है, डायग्नोस हुआ है, Anemia को डायग्नोस किया है, तो उसके अकॉर्डिंग ही पेशेंट को क्या है, चीफ कंप्लेन होंगी। जैसे कि डिस्कम्फर्ट है, फटीक है, वीकनेस है, फीवर है, तो ये क्या है, चीफ कंप्लेन है पेशेंट की। कब से हो रही है, ड्यूरेशन कितने दिन से हो रही है, प्रीवियस ट्रीटमेंट है या नहीं है, ओपीडी विजिट हुआ है या नहीं है, तो ये हम सारा केस में लिखेंगे, चीफ कंप्लेन में लिखेंगे। इसके बाद आ जाएगा हिस्ट्री ऑफ इलनेस। ठीक है, पूरी हिस्ट्री लिखेंगे पेशेंट की इलनेस की, प्रेजेंट, पास्ट, सर्जिकल, मेडिकल। तो सबसे पहले हम लिखेंगे present medical history. Present medical history क्या है, पेशेंट को Anemia हो रही है और चीफ कंप्लेन हमने लिखा था, जैसे कि पेशेंट को क्या था, डिस्कम्फर्ट था, फटीक है, वीकनेस है। तो उसके बाद आ जाता है पास्ट मेडिकल हिस्ट्री। कोई पास्ट मेडिकल हिस्ट्री है तो वो लिखेंगे, अगर नहीं है तो नहीं लिखेंगे। तो यहाँ पर लिखा है there is a significant history of past medical history, patient को पास्ट मेडिकल हिस्ट्री है। और surgical history, present surgical history, कोई प्रेजेंट सर्जिकल हिस्ट्री नहीं है तो नो प्रेजेंट सर्जिकल हिस्ट्री। और पास्ट सर्जिकल हिस्ट्री भी नहीं है पेशेंट की तो no significant history of past surgical history. Then आ जाएगा हमारा फैमिली हिस्ट्री। तो पेशेंट की फैमिली में जितने भी मेंबर है सभी का नाम लिखेंगे, एज लिखेंगे, एजुकेशन लिखेंगे, रिलेशन विद पेशेंट लिखेंगे, ऑक्यूपेशन लिखेंगे सबका, एंड मैरिटल स्टेटस भी यहाँ पर लिखेंगे और हेल्थ स्टेटस भी यहाँ पर हम लिखेंगे। ठीक है, तो इस तरह से बनाएंगे हम फैमिली हिस्ट्री। इसके बाद आ जाएगा फैमिली ट्री। ठीक है, फैमिली ट्री में जितने भी अभी हमने फैमिली हिस्ट्री लिखी है, सभी जो मेंबर हैं उनका एक ट्री बनाएंगे, सभी के नेम लिखेंगे, एज लिखेंगे और जो पेशेंट है उनका साइन आप अलग से बनाएंगे। जैसे कि यहाँ पर मेल का जो जो पेशेंट है उनका साइन अलग बनाया हुआ है, ठीक है, क्योंकि वो पेशेंट है तो उनको आपने अलग से मेंशन करना है। सोशो इकोनॉमिक स्टेटस यानी कि पेशेंट की इनकम के बारे में बताना है, मेंस्ट्रुएशन हिस्ट्री बतानी है पेशेंट की, ठीक है, उनका एज बताना है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल बतानी है, एनी कंप्लेन अगर मेंस्ट्रुएशन साइकिल में है, ब्लीडिंग नॉर्मल है या हैवी ब्लीडिंग है तो वो आपने मेंस्ट्रुएशन साइकिल में मेंशन करनी है।
इसके बाद आ जाएगा इसमें फंक्शनल हेल्थ पैटर्न, ठीक है, हाइजीन कैसी है पेशेंट की, एक्सरसाइज पैटर्न कैसा है, रेस्ट एंड स्लीप कैसी है, एलिमिनेशन पैटर्न कैसा कैसा है, तो ये नॉर्मल फंक्शनल हेल्थ पैटर्न है, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा इसमें डाइटरी हिस्ट्री, जनरल अपीयरेंस कैसा है पेशेंट का, appetite, diet, meal pattern, any other method of feeding, ये मेंशन करेंगे। उसके बाद आ जाएगा हमारा फिजिकल एग्जामिनेशन। फिजिकल एग्जामिनेशन में हमारा head to toe examination start हो जाएगी। तो सबसे पहले ये जनरल अपीयरेंस से स्टार्ट होता है, कॉन्शियसनेस लेवल चेक करेंगे पेशेंट का, एक्टिविटी चेक करेंगे। फिर आ जाएगा इसमें हेड टू टो एग्जामिनेशन आ जाएगा, ठीक है, जिसमें hair colour, size of head, ठीक है, डेंड्रफ, ये सब चेक करेंगे। नेक आ जाएगा, थायराइड ग्लैंड एंड ईएनटी के आ जाएंगे, ईयर, आईज एंड थ्रोट। उसके बाद रेस्पिरेटरी सिस्टम आ जाएगा, ठीक है, cardiovascular system, digestive system, urinary system, तो सभी का यहाँ पर लिखेंगे। अगर किसी भी तरह की एबनॉर्मेलिटीज़ हैं तो वो आप मेंशन करेंगे, अगर नहीं है तो नो, नॉट सिग्निफिकेंट, तो ये सारी चीज़ें आप इसमें लिखेंगे। इसके बाद आएगा इसमें इन्वेस्टिगेशन। इन्वेस्टिगेशन मतलब जो भी हमने टेस्ट किए हैं पेशेंट के, लेबोरेटरी टेस्ट किए हैं, लैब टेस्ट हुए हैं अकॉर्डिंग टू डायग्नोस। तो यहाँ पर जैसे कि पेशेंट को Anemia है तो हमने क्या क्या टेस्ट किए हैं इसमें, H B, T L C, platelets, ठीक है, तो जितने भी टेस्ट होते हैं Anemia से रिलेटेड वो सभी यहाँ पर किए हैं हमने। पेशेंट्स वैल्यू लिखी है, यानी कि पेशेंट का कितना आया है टेस्ट कराने के बाद, और रिमार्क्स लिखे हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं हमारे वाइटल साइन। तो पेशेंट का वाइटल साइन का आपने एक अलग से टेबल बना करके पेशेंट के नॉर्मल वैल्यू लिखनी है और रिमार्क लिखना है। उसके बाद ये जो यहाँ पर दिया हुआ है ये मेडिकेशन है, ठीक है, यानी कि पेशेंट को कौन कौन सी मेडिकेशन दी गई है, और यहाँ पर अकॉर्डिंग टू डिजीज़ मेडिकेशन है, ठीक है, एमोक्सिलिन है, मल्टीविटामिन, फॉलिक एसिड, तो ये सारे क्या हैं according to disease condition patient को मेडिकेशन जो है वो प्रोवाइड कराई गई है। तो इसमें आपने मेडिकेशन के नेम लिखने हैं, डोज लिखनी है, रूट लिखने हैं और एक्शन लिखना है। इसके बाद आ जाता है सबसे इम्पॉर्टेंट नर्सिंग डायग्नोसिस। तो इम्पॉर्टेंट डायग्नोसिस क्या क्या बनेंगे Anemia पे, तो यहाँ पर सबसे फर्स्ट जो पहला डायग्नोस है im imbalance nutrition less than body requirement related to inadequate intake of iron, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, पेशेंट का न्यूट्रिशन जो है वो इम्बैलेंस हो गया है, जितनी बॉडी को रिक्वायरमेंट है उतना नहीं मिला है, ठीक है, आयरन की कमी है पेशेंट में। सेकेंड डायग्नोस बनाया गया है इसमें activity intolerance related to decrease of the O two carrying capacity of blood, ठीक है। पेशेंट में क्या है, Anemia है, यानी कि ब्लड की कमी हो गई है, जिसकी वजह से क्या हो सकता है, पेशेंट जो है वो अपनी एक्टिविटी नहीं कर पा रहा है क्योंकि उसको प्रॉपर ऑक्सीजन जो है वो नहीं मिल पा रही है।
देन थर्ड डायग्नोस बनाया इसमें ineffective tissue perfusion related to decrease O two carrying capacity of blood. तो यहाँ पर भी क्या है, टिश्यू परफ्यूजन हो गया है O2 की कमी की वजह से। नेक्स्ट डायग्नोस बनाया है इसमें एंग्जाइटी, ठीक है, एंग्जाइटी पर बनाया गया है। देन लास्ट बनता है इसमें knowledge deficit related to disease condition, ठीक है, यानी कि डिजीज़ के बारे में पेशेंट को ज़्यादा नॉलेज नहीं है। तो ये बनाए हैं पूरे फाइव डायग्नोस बनाए हैं। आप इसी तरह से पाँच से छः डायग्नोस बना सकते हैं और तीन से चार जो है आपने एक्सप्लेन करने हैं NCP के अंदर नर्सिंग केयर प्लान में। इसके बाद बनाएंगे नर्सिंग केयर प्लान, ठीक है। नर्सिंग केयर प्लान में क्या क्या आप मेंशन करेंगे, assessment, nursing diagnose, goal, planning, implementation and evaluation. Assessment में सब्जेक्टिव डाटा आएगा, ऑब्जेक्टिव डाटा आएगा। सब्जेक्टिव डाटा जो पेशेंट अपनी कंडीशन बताता है, और ऑब्जेक्टिव डाटा में नर्स क्या करेगी, अपने ऑब्जर्वेशन यहाँ पर लिखेगी, ठीक है, यानी कि पेशेंट को देखकर उसकी कंडीशन को सुनकर अपनी ऑब्जर्वेशन यहाँ पर लिखती है। उसके बाद डायग्नोस लिखेंगे इम्बैलेंस न्यूट्रिशन और गोल बनाएंगे हम, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग ही प्लानिंग यहाँ पर बनाएंगे। तो देख सकते हैं आप कौन कौन से पॉइंट्स जो हैं आपने प्लानिंग में लिखने हैं और प्लानिंग करने के बाद उसको हम क्या करेंगे, इम्प्लीमेंट कर देंगे और लास्ट में हम चेक करेंगे उसका इवेल्युएशन। तो इस तरह से बनाएंगे हम नर्सिंग केयर प्लान। तो यहाँ पर है सेकंड डायग्नोस, सेम वही पैटर्न रहेगा इसमें भी, assessment, diagnose, goal, planning, implementation and evaluation. Assessment में सेम वही सब्जेक्टिव डाटा, ऑब्जेक्टिव डाटा, लेकिन यहाँ पर पेशेंट अपनी कंडीशन जो है वो एक्सप्लेन करेगा। तो डायग्नोस यहाँ पर बनाया गया है एक्टिविटी इंटॉलरेंस, ठीक है। तो यहाँ पर गोल क्या बनाएंगे हम, इंक्रीज करेंगे पेशेंट की एक्टिविटी टॉलरेंस को, प्लानिंग उसके अकॉर्डिंग बनाई जाएगी, फिर इसको इम्प्लीमेंट करेंगे और लास्ट में हम लिखेंगे इसका इवेल्युएशन। उसके बाद आएगा हमारा प्रोग्रेस रेट लिखेंगे, ठीक है, कि पेशेंट में कितनी प्रोग्रेस हुई है, जो मेडिकेशन प्रोवाइड करवाई गई, नर्सिंग केयर दिया गया है, उसके अकॉर्डिंग पेशेंट में क्या क्या प्रोग्रेस जो है प्रोग्रेस कितनी हुई है, ठीक है। यहाँ पर आप वाइटल साइन भी लिख सकते हैं। उसके बाद आ जाता है हेल्थ एजुकेशन। तो पेशेंट को हम प्रोवाइड कराएंगे हेल्थ एजुकेशन। तो अकॉर्डिंग टू डिजीज़ कंडीशन आप उसके अकॉर्डिंग ही हेल्थ एजुकेशन प्रोवाइड जो है वो लिख सकते हैं इसके अंदर। तो ये सारे पॉइंट्स भी आप इसमें लिख सकते हैं। इसके अलावा और भी अगर पॉइंट्स आपको आते हैं, याद हैं, तो आप वो भी पॉइंट्स इसमें लिख सकते हैं, ठीक है। और लास्ट में आता है बिब्लियोग्राफी, ठीक है। बिब्लियोग्राफी लिखेंगे हम जो टॉपिक आप लिख रहे हैं, जैसे कि आपने Anemia का टॉपिक लिया है, अगर आपने बुक में से लिखा है टॉपिक को तो आप यहाँ पर अपने बुक का नाम, एडिशन नंबर, राइटर का नाम लिखेंगे, ठीक है। अगर आप इंटरनेट से ले रहे हैं तो इंटरनेट का लिंक डालेंगे। अगर आपने दो या तीन बुक प्रेफर की हैं तो सभी के आप यहाँ पर जो है राइटर का नेम, बुक का नेम और एडिशन आप यहाँ पर लिखेंगे। तो इस तरह से बनाएंगे आप पूरा एक NCP. तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching.